जय माँ मरी आप सभी को। मरही माँ उपासक में आप सबका स्वागत है। मैया की कृपा आप सब पर बनी रहे। एक टॉपिक है, जानकारी का विषय है आज। बहुत सारे ऐसे लोग आ रहे हैं, जैसे दिन में ही एक महाराष्ट्र से साधक का कॉल आया था। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो देश के नाना स्टेट से मतलब कन्फेस करते हैं, आते हैं, सुनते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें बोलते हैं। तो कच्चे मशान के बारे में ज़रूर पूछते हैं। तो उन लोग पूछ रहे थे कि कच्चा मशान एक्चुअली कैसे बेचा जाता है, आप बताइए क्या इस पर जानकारी क्या है। पहले इस चीज़ को समझिए, तंत्र की जितनी भी शाखाएँ हैं, चाहे वो ग्रामीण हो, ग्रामीण के अलावा शहरी तंत्र हो, चाहे वैदिक हो, तंत्र मंत्र कुछ भी हो, मशान जो कच्चा होता है बहुत पावरफुल होता है। मैंने पहले भी वीडियोस में ये चीज़ बताई है, यूट्यूब में इस जानकारी को किसी ने नहीं दिया था कभी कि उसकी पावर इतनी एक्सट्रीम, इतनी ज़्यादा क्यों होती है, क्योंकि वो परम ब्रह्म के तत्व से बहुत पास रहता है। जिस प्रकार से आपकी उम्र 25 साल है तो आप 25 साल दूर हैं उस तत्व से, लेकिन उसके पास एनर्जी बहुत है उस टाइम पर। जब वो मरता है तो उसकी एनर्जी को कैसे यूज़ किया जाता है, उसको भेजा कैसे जाता है, मैं इसको सिर्फ जानकारी के पर्पज़ से बना रहा हूँ, ठीक। किसी का आप बुरा ना करें, पहली चीज़। कैसे रोका भी जाता है ये भी मैं बताऊंगा। तो पहले इस चीज़ को समझते हैं कि जब कच्चा कलवा मरता है तब सबसे पहली चीज़ आपको उसको सिद्ध करते आना चाहिए। उसको सिद्ध करने के लिए, कच्चे मशान को सिद्ध करने के लिए आपको अपने गुरु की बहुत आवश्यकता पड़ेगी, ठीक। जैसे आपके गुरु ब्रह्मलीन हो चुके हैं तो आप ब्रह्मलीन गुरु से आज्ञा लीजिए, उनके सामने नारियल पूजा पाठ अगरबत्ती करके ये सारी चीज़ें करें। दूसरी चीज़, अगर आपके प्रत्यक्ष गुरु हैं तो आपको उनसे मिल करके या फ़ोन कॉल पर जैसे भी आज्ञा लेनी हो ले सकते हैं। उसके बाद उसको शमशान में या फिर एक ऐसी जगह जहाँ पर सुनसान हो वहाँ सिद्ध किया जाता है। अंधेरे में, बिल्कुल डार्कनेस होनी चाहिए, तब ये सारी चीज़ें सिद्ध होती हैं। अगर हम इसको बोलें कि हम इसको उजाले में या दिन में करें तो नहीं, ये सिद्ध होगा ही नहीं। कई लोगों ने बोला कि क्या वो थूक से, पार्ले जी बिस्कुट से दूध देना पड़ता है? कुछ नहीं देना पड़ेगा आपको, सिर्फ और सिर्फ उसको शराब लगती है। जैसे ही हम उसके सामने मुर्गे का भोग रखते हैं, आपको उसको काटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो फड़फड़ा करके अपने आप मरना चालू हो जाता है। इस चीज़ से आपको ये पता चलता है कि हाँ वो सिद्ध हो रहा है। जब वो आँखों में आपके झूलने लगे, ठीक, तब ये सारी चीज़ें होती हैं। हाँ, कच्चा कलवा की एक बात और ख़ास है कि वो अपना शेप और साइज़ बदल सकता है। अगर आपको वो छोटा दिख रहा है तो वो बड़ा भी दिख सकता है, बहुत ज़्यादा बड़ा दिख रहा है तो छोटा भी दिख सकता है, क्योंकि ये बच्चे के रूप में होता है। और यही चीज़ आपने देखी होगी कि मशान के जितने भी मंत्र होते हैं तो उसमें दुहाई लगाई जाती है, मशान चले महाकाली का नाम लेकर के। और जब वो तीन बार आप उंगलियाँ फेरते हैं तब वो काम करना चालू करता है। दूसरी चीज़ ये कि इसको जब जगाया जाता है, शराब, काला मुर्गा या उल्टे पर का मुर्गा, इसका जो भोग लगता है उस चीज़ पर ये चलता है। ये एक ऐसी प्रचंड शक्ति है जिससे आप काम लेते हैं तो अच्छा या बुरा लेते हैं वो आपके ऊपर है। जब इसको सिद्ध करने के बाद इक्कीस इकतालीस दिन में या तीन दिन में जो भी आप कर रहे हैं इसकी प्रोसेस सिद्ध करने के बाद आप इसको रखेंगे कहाँ? सबसे बड़ी बात तो वही है कि आप कोई भी शक्ति को इसकी ऊर्जा कहाँ रखेंगे, है ना। तो आप कोई पत्थर में इसकी ऊर्जा डालते हैं, मशान दादा मशान बाबा आपने बहुत सारे ऐसे मंदिर सुने होंगे, ऊर्जाओं को वहाँ पर स्थापित किया गया है, या फिर आप इसकी ऊर्जा कवच में या कोई भी चीज़ में आप कंगन में डाल करके रखते हैं, ये उस चीज़ से आपको बताता है, बचाता है। अब आते हैं कि ये दिखता कैसा है। अब इस चीज़ को समझिएगा, कई लोगों ने जैसे फ़ोटो डाली हुई है यूट्यूब पर भी, कच्चा कलवा छोटा सा बच्चा जैसे दिखता है, तो उस चीज़ को हमेशा समझिएगा कि लंगोट ज़रूर पहना रहता है, ठीक, लंगोट ज़रूर पहना रहता है, दिखता वैसे ही है। यही कारण है कि अगर इसको घर पे छोड़ा जाता है किसी के, तो वहाँ की जो भी देवी दे, शक्ति रहती है वो हट जाती है, क्योंकि देवी कभी भी अपने बच्चे को नहीं मारती, ठीक। अब हाँ, उस बच्चे की शक्तियों का गलत यूज़ हो रहा है तो बात गलत अलग है, लेकिन देवी कभी भी अपने बच्चों को नहीं मारती, देवी किसी के बच्चों को नहीं मारती। फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरे पास माँ मरी की शक्तियाँ हैं या माँ काली की शक्तियाँ हैं, भैरव जी की शक्ति, सॉरी भैरव नहीं बोलूँगा मैं यहाँ, देवता की बात में आएंगे, कोई भी देविक शक्ति है तो वो अपने बच्चों को नहीं मारेगी, कभी हर्ट नहीं करेगी, वो खुद भूखी रह जाएगी लेकिन बच्चों को देगी। आपने छिन्न मस्ता, शाकनी और डाकनी हाकनी पिशाचनी, इन सबकी स्टोरी सुनी होगी कि माँ ने खुद का सर काट दिया। तो जब उतने बड़े बच्चे के लिए और अपने सेवकाओं के लिए कर सकती है, तो सोचो एक छोटे से बच्चे के लिए क्या कुछ नहीं करेगी जो न्यू बॉर्न बेबी हो। तो ऐसी शक्ति को रोकने के लिए अपने पास यही गंदी शक्ति होनी चाहिए, गंगाराम अघोरी, अघोर की शक्तियाँ, ठीक। और आप उसको अच्छे वे में अगर लाना चाह रहे हैं, काल भैरव, बटुक भैरव, माँ कान पकड़ लेगी लेकिन मारेगी नहीं, और बाप उधेड़ के रख देगा लट्ठ से। इतना याद रखना चाहिए आपको कि माँ कान पकड़ लेगी बच्चे के लेकिन मारेगी नहीं, और बाप उधेड़ के रख देगा। आपने देखा होगा ना भैरव जी जो सौटा लेके निकलते हैं, तो वो ऐसा सूट डालते हैं, वो <laughs> ऐसा सूट डालते हैं ये सारी चीज़ों को कि दोबारा इन लोग फिर देखते नहीं हैं। अब आते हैं इसको भेजने का तरीका कैसा रहता है। भेजने का तरीका इसको इसी प्रकार का रहता है कि आप जो शमशान में जब एंटर करते हैं तो माँ काली और बाबा भैरव से जब परमिट मांगते हैं ये सारी चीज़ करने का, और जब ये सारी चीज़ करते हैं तो अपन क्या करते हैं उस चीज़ में कि सबसे ज़्यादा, सबसे पहले उड़द हो गया, राई हो गई, सरसों हो गया, इन सारी चीज़ का मिक्सचर होता है, दारू होती है, ठीक, और उड़द को बारीक पीस लिया जाता है। सामने वाले का कपड़ा, नाम, फ़ोटो, इन सारी चीज़ों से उसको अभिमंत्रित किया जाता है शमशान की राख को कच्चे कलवे के मंत्रों से। जब आप उसके मंत्रों से उस चीज़ को अभिमंत्रित करोगे तो कच्चा कलवा वहाँ की सारी शक्तियाँ जो आपको चाहिए हो, अब एनर्जी है है ना, एनर्जी है वो, अब आपके ऊपर है आप उसको अच्छे तरीके से यूज़ कर रहे हो या बुरे। तो सबसे पहले वो घर में एंटर करेगा, तो घर में किसके थ्रू एंटर करेगा, ठीक, समझिएगा। जब आप उसके मंत्रों से उड़द, राख कुछ भी चीज़ उठाएंगे, उसको निमंत्रण देंगे हल्दी चावल कुमकुम सिंदूर से, जल से, दारू से, मीठे से, लौंग से, तामसिक पद्धति से, नींबू से, ठीक। जब उसको उठाएंगे आप, उसको अभिमंत्रित कर लेंगे चौकी लगा करके, तब आप सामने वाले को पुड़िया बांध के देंगे और बोलेंगे भैया तेरे को जिसका घर उखाड़ना है या खंडित करना है या कच्चे कलवे को उसके अंदर भेजना है, तो वो चला जाएगा। जैसे ही उसने राख फेंकी, राख का एक कंकड़ मात्र भी आपके दरवाजे में टच हो गया, दरवाजे में चला गया, दरवाजे के अंदर चला गया या दरवाजे में लग भी गया, तो इसका मतलब वो एंटर हो गया। अब वो घर पे मचाना चालू कर देगा तहलका, यहाँ घूमना वहाँ घूमना, ठीक, अपने साथ बहुत सारी शक्तियाँ लेके चलता है क्योंकि ये गंदी, तो नीचे भी घूम रहा है, ऊपर वाले फ्लोर में भी घूम रहा है, मांस की बदबू आ रही है, रात में रोने की आवाज़ें आने लग रही हैं, एक दूसरे को देख करके चिढ़ उत्पन्न हो रही है बीवी में, पति में। खुद सोचिए ना, किसी के सींग नहीं लगे, छोटी छोटी बातों में कलह करने लगेगा, एक पड़ रहा है एक उठ रहा है, एक पड़ रहा है एक उठ रहा है, ऐसे बीमार करने लगेगा। कई बार तो ये यहाँ तक होता है कि जैसे आप सीढ़ी से जा रहे हैं, ये हुआ है, मैंने केस ठीक किए हैं, बता रहा हूँ इसलिए, सीढ़ी से जा रहे हैं तो सीढ़ी से धक्का दे दे, छत से खड़े तो वहाँ से धक्का दे दे, गाड़ी से जा रहे तो वहाँ से एक्सीडेंट कर दे। आप कितनी भी फिर पूजा पाठ कर लो, लेकिन घर पे वो माहौल क्रिएट नहीं होता। बोलते हैं ना कि नकारात्मक ऊर्जा जब आ जाती है और इस प्रकार की नकारात्मक प्रवृत्तियाँ जब घर पे आ जाती हैं तो वो अच्छी सकारात्मक ऊर्जा को रहने नहीं देती। तो फिर वो गंदी गंदी चीज़ें आपको दिखेंगी, है ना, लेटरिन दिखना, गंदी चीज़ें दिखना, संभोग दिखना, संभोग इवन अगर किसी लड़की के नाम से छोड़ा गया हो या लड़के के नाम से, तो उससे वो संभोग भी करने लगता है। अब वो संभोग जब करने लगता है तो बहुत सारी दिक्कत परेशानियां होती हैं उनके साथ। यहाँ तक कि मैंने ऐसे ऐसे केस देखे हैं कि उनको अपने नाभि तक उस चीज़ का एहसास हो रहा है कि कोई संभोग कर रहा है। रात में, दिन में कभी भी कुछ होने लगना, और वो बहुत भयावह स्थिति बना देता है। कई बार तो आपस में ऐसा लड़ा देता है लोगों को कि एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। इस प्रकार से कच्चा कलवा ये सारी चीज़ें करता है। अपने आप ही आपके घर पे मटन, मांस, मछली, दारू खाने की ज़्यादा प्रवृत्तियाँ बढ़ जाएँगी, क्योंकि वो नेगेटिव है। रात हुई और आपका घर खुद शमशान बनने लगेगा देखना। दिन भर आप थोड़े बहुत ठीक लगोगे, थोड़े एनर्जेटिक रहोगे, आंखों पे भारीपन नहीं रहेगा, कंधा पर बोझ हल्का लगेगा, सब चीज़ ठीक रहेगी। लेकिन जैसे ही रात हुई, आप मतलब ऐसी वाइब फील करोगे, इतना डिप्रेशन में चले जाओगे, ओवर थिंक करने लगोगे कि मैं मर जाऊं। ये सारी चीज़ें ये सब करता है। कच्चे कलवे को इसी प्रकार से भेजा जाता है, ठीक। और आप भी जैसे जानते हैं, मसान शमशान की कोई भी मशानी क्रिया होती है तो शमशान मशान के ही साधक उतारते हैं, है ना। फिर जैसे बाबा भैरव हैं, बजरंग बली हैं, इन सब चीज़ की सहायता ली जाती है। यहाँ उठाओ मुगदर, लाओ अब गदाधारी और मारो अब इसको, <laughs> ऐसा, और उसको भगाओ, है ना। तो कान पकड़ के नहीं, कान फिर मरोड़ देते हैं इस कारण से। तो ये जो जानकारी थी कि कच्चा कलवा को कैसे भेजते हैं, ये रही जानकारी, ठीक। दारू, उड़द के दाने, बताशा लाई, मीठा, पान, नारियल, फूल, अगरबत्ती, इन सबसे भेजा जाता है शमशान से। और ये वही भेजते हैं जिसने सिद्ध करा हो। ऐसे नहीं कि आप उठा के फेंक दोगे किसी के भी घर पे तो होने लगे, उल्टा आपके ऊपर भी हो सकता है भैया, है ना। तो ये सारी जानकारी थी कि कैसे भेजते हैं। नेक्स्ट वीडियो आएगी तो उसको बताएंगे कि अगर ये आपके घर पे आ गया तो आप इससे कैसे बच सकते हैं, लॉन्ग टर्म फॉर्मूले क्या होंगे उसके बचने के, और कैसे आप इसको अपने घर से स्वतः ही भगा सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई हो। जय माँ मरी।